हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने पिछली क्लास में ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में बात की थी और अभी हम जो फर्स्ट एनसीईआरटी है तो ट्वेल्थ क्लास की फंडामेंटल्स ऑफ ह्यूमन GEOGRAPHY उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि SAMARTH examprep की आप जो ऑनलाइन वेब प्ले स्टोर के ऊपर जाकर जो इसकी ऐप है उसको डाउनलोड कर लीजिए, ताकि आप मेरे और साथ में अदर सब्जेक्ट्स के जो वीडियो हैं कंटिन्यूएशन में प्राप्त कर सकें और साथ में जो अदर स्टडी मटेरियल है वो भी वहाँ से आप प्राप्त कर सकें। साथ में आज हम क्लास शुरू करेंगे तो एक बार मैं थोड़ा सा आपको एक रिकैप करा देता हूँ पिछले अपने जो लेक्चर्स हैं। तो पिछले लेक्चर्स में हमने किसके बारे में बात की थी? पिछले लेक्चर में हमने बात की थी फंडामेंटल्स ऑफ ह्यूमन GEOGRAPHY में हमने देखा था nature of scope of human geography, जिसमें हमने GEOGRAPHY की जो स्ट्रीम्स थी उसके बारे में बात की थी, ह्यूमन GEOGRAPHY के जो ब्रांचेज हैं और उसके जो सेगमेंट्स हैं जैसे डिटर्मिनिज्म, पॉसिबलिज्म और न्यू डिटर्मिनिज्म, उसके बारे में बात की थी। साथ में नेक्स्ट चैप्टर में हमने देखा था पॉपुलेशन। पॉपुलेशन में हमने देखे थे कि जो उसके कंपोनेंट्स हैं या उसकी करैक्टरिस्टिक्स हैं, सेक्स रेशियो है, एज ग्रुप है, इन सब के बारे में हमने बात की थी। तो अब हम सब्जेक्ट को शुरू कर चुके हैं, सब्जेक्ट की एक बेसिक समझ बना चुके हैं। जो स्टूडेंट पहली बार वीडियो को देख रहे हैं मैं उनसे कहना चाहूँगा कि आप पिछले वीडियो को भी एक क्रम में देखें ताकि आप बेहतर तरीके से समझ पाएँ। साथ में मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि कुछ शिकायत आई थी कि पीपीटी में पीछे जो चीज़ें होती हैं वो आप जब फ़ोन में वीडियो देखते हैं तो विजिबल नहीं होती। देखिए, जैसे कोई राष्ट्र है वो महान बनता है उसके नागरिकों से, उसके नागरिक क्या करते हैं, लगातार सक्रिय रहते हैं। उसी तरीके से एक अच्छा शिक्षक भी तभी बनता है जब उसके स्टूडेंट्स हैं वो सक्रिय रहते हैं, वो उस तक अपनी बात या शिकायत जो भी है उसे पहुंचाते हैं। और मैं हमेशा इसके लिए ओपन रहता हूँ। मैं हमेशा इस बात को मानता हूँ कि don't go in front of me, I am not your leader, don't go behind me, I am not your follower, sorry, don't go in front of me, I am not your follower, don't go behind me, I am not your leader, go together, be friends forever. तो मैं भी सीखने की प्रोसेस में हूँ, तो कोई चीज़ आपको ऐसी लगे वीडियो से संबंधित, किसी भी संबंधित, तो आप कमेंट बॉक्स में बताएं ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में, ताकि हम नेक्स्ट उसके अंदर उसके अंदर इम्प्रूवमेंट कर सकें। तो आज का जो टॉपिक है वो है PRIMARY ACTIVITY। अब देखिए कि पॉपुलेशन की बात हो गई थी, तो अब मानव की आर्थिक क्रिया, मानव किस तरीके से बस रहा है, किस तरीके की चीज़ें कर रहा है, उस टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे। <clears throat> PRIMARY ACTIVITY की जब बात की जाती है तो इसके अंदर किन चीज़ों को देखा जाता है। जैसे आप ऐसे समझिए इस चीज़ को कि जब आप एक कक्षा शुरू करते हैं तो आप पहले क्या करते हैं, प्राइमरी एजुकेशन करते हैं, फिर सेकेंडरी एजुकेशन करते हैं और फिर आगे हायर एजुकेशन करते हैं। उसी तरीके से PRIMARY ACTIVITY वे एक्टिविटी है जो मानव ने इनिशियल लेवल में जब धीरे धीरे मानव ने अपना विकास किया, उस क्रम में जो चीज़ें अपनाई वो सारी क्या है, PRIMARY ACTIVITY में आती है। तो बेसिक सी बात इसमें क्या निकल के आती है, PRIMARY ACTIVITY की बात की जाती है तो इसके अंदर आती है एग्रीकल्चर, फिशिंग, गैदरिंग, हंटिंग।
और लंबरिंग आती है, माइनिंग आती है, ये सारी चीज़ें क्या आती हैं, PRIMARY ACTIVITY के अंदर आती हैं। प्राइमरी सेक्टर की जब बात की जाती है तो प्राइमरी सेक्टर की कुछ जो बेसिक चीज़ें हैं उनके बारे में हम बात करते हैं कि primary activities are directly dependent on environment. यह चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे कि जो मैन एनवायरनमेंट रिलेशनशिप हमने पढ़ा था तो डिटर्मिनिज्म की जो अप्रोच थी ये कहीं ना कहीं PRIMARY ACTIVITY उसकी तरफ जाती है कि एनवायरनमेंट से डायरेक्ट रिलेटेड होती है। जैसे भारतीय कृषि की बात करें तो क्या कहा जाता है कि भारतीय कृषि मानसून का जुआ है, इसका मतलब उसकी मानसून पे बहुत ज्यादा निर्भरता है, तो सीधा एनवायरनमेंट से इसका अपने को जुड़ाव दिख रहा है। यूटिलाइजेशन ऑफ अर्थ रिसोर्सेज, और इसके अंदर क्या होता है कि जो अर्थ के रिसोर्स होते हैं जैसे लैंड होता है <clears throat> या फ्लोरा फोना होता है, जो भी चीजें होती है, बिल्डिंग मटेरियल होता है, उसका क्या किया जाता है, डायरेक्टली इसके अंदर इस्तेमाल किया जाता है। और ये जो सारी प्रोसेस है इसके अंदर हंटिंग है, गैदरिंग है, पोस्टल एक्टिविटीज है, फिशिंग है, फॉरेस्ट्री है, एग्रीकल्चर है और माइनिंग और क्वेरिंग, ये इसके अंदर आती है। तो आपने इस चीज से एक चीज समझने की कोशिश की होगी, आप इस चीज को पकड़ पाए होंगे कि इसमें सवाल को अगर क्वेश्चन को यहाँ से उठाया जाता है तो किस तरीके से क्वेश्चन को इसके अंदर उठाया जाएगा। इसके अंदर क्वेश्चन उठाया जाएगा कि कौन सी चीज PRIMARY ACTIVITY में नहीं है। स्टेटमेंट कैसे बनाया जाएगा, स्टेटमेंट बनाया जाएगा कि PRIMARY ACTIVITY के बारे में क्या सही है या प्राइमरी सेक्टर के बारे में क्या ठीक है, कि ये डायरेक्ट एनवायरनमेंट से रिलेट होता है, डिपेंडेंट होता है, बिल्कुल सही बात है। अगला स्टेटमेंट बना दिया जाएगा कि जो अर्थ रिसोर्सेज होते हैं उनको क्या करता है, यूटिलाइजेशन करता है, तो ये भी बिल्कुल सही बात है। और इसमें कुछ एग्जाम्पल दे दे कि इनमें से कौन सी चीज नहीं है, तो ये भी आप उसको अब ड्रॉ उसके अंदर से निकाल लेंगे। अब हम देखते हैं कि गैदरिंग की जो प्रैक्टिस है दुनिया में क्या कहाँ की जाती है। देखिए अब हंटिंग गैदरिंग की जब बात आ रही है तो मैं आपको एक बात समझाना चाहूंगा कि जब मानव ने विकास शुरू किया था तो शुरू में मानव कैसे रहता था? शुरू में मानव जंगल में रहता था बिल्कुल, और शिकार करके खाता था, या जंगल से जो जंगल में जो चीजें मिलती थी उनको क्या करता था, इकट्ठा करता था। तो अब आप एक चीज को देखिए कि हमने पहले बात की थी कि GEOGRAPHY में कोई भी चीज एकदम से नहीं होती, एक हायरार्की के अंदर कोई चीज घटित होती है। तो जब मानव ने जंगल के अंदर रहना शुरू किया तो वो क्या करता था, हंटिंग करता था। हंटिंग में क्या है, रिस्क तो रहता था भाई, कभी उसने जानवर को हंट कर लिया, कभी जानवर ने उसको हंट कर लिया, या नॉर्मली भाई वो हंटिंग पे नहीं जा रहा तब जानवर ने उसको हंट कर लिया। और गैदरिंग करने, अब गैदरिंग में भी क्या रहता था कि वो जंगल के अंदर से चीजें इकट्ठी करके लाता था, जैसे लकड़ी लेके आया, शहद लेके आया, फल लेके आया, फूल जड़ी बूटी जो भी लेके आया। एक तो उसको बहुत बड़ा एरिया कवर करना पड़ता था, दूसरी ट्राइब के साथ उसका क्या हो जाता था, कई बार वार जैसी सिचुएशन हो जाती थी, उसमें कबीले के लोग मारे जाते थे। तीसरी चीज क्या होती थी एक मौसम विशेष में ही आप क्या करते हैं, गैदरिंग कर सकते हो, क्योंकि पेड़ों पे फल फूल आने के जो समय होता है, एक निश्चित समय होता है, उसी टाइम में आप गैदरिंग कर सकते थे। तो उसका टाइम भी बहुत लिमिटेड था। तो मानव ने क्या किया, जो इंपॉर्टेंट चीजें उसे लग रही थी, जैसे जिन चीजों की वो गैदरिंग करता था उनके प्लांट को उसने क्या किया, उसको उगाना शुरू कर दिया। जिन चीजों को वो शिकार करता था और या उसके लिए जो इंपॉर्टेंट थे उन जानवरों को क्या करना है, उसने पालना शुरू कर दिया। तो इसी से आप देखेंगे आगे क्या शुरू हो गया, पशुपालन और एग्रीकल्चर शुरू हो गया। उस एग्रीकल्चर के अंदर जितना स्पेशलाइजेशन आता जाएगा वो कॉमर्शियल की तरफ बढ़ती चली जाएगी, एग्रीकल्चर में कॉमर्स आता जाएगा। जितना पशुपालन में स्पेशलाइजेशन आता जाएगा तो कॉमर्शियल डेयरी फार्मिंग में बदल जाएगा। तो इस तरीके से क्या है, चीजें एक निश्चित हायरार्की में चलती है, एक निश्चित क्रम को फॉलो करती है। अब हम ग्लोब को देखते हैं। अब ग्लोब को देखते समय मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा जो कि आपको नेक्स्ट स्लाइड में भी ध्यान रखनी है। ये अपने सामने वर्ल्ड का मैप है, जो ये ये एरिया है, ये एरिया है, ये सारा क्या है, फ्रोजन एरिया है। ये सारा क्या है, एक निश्चित समय में जम जाता है। टुंड्रा वाला एरिया है जिसके अंदर मुश्किल से तीन महीने के लिए ही मौसम इतना बदलता है, जिसके अंदर छोटे मोटे फल फूल खिलते हैं या लोग शिकार के लिए निकल पाते हैं। बाकी टाइम में क्या करते हैं, एस्किमो लोग इस एरिया के अंदर रहते हैं। इनको स्थानीय नामों में जैसे याकूत, चुकची, तुंग, इन नामों से इन्हें जाना जाता है। ये क्या करते हैं, अपना घर बनाते हैं बर्फ का, जिसे क्या कहते हैं, इग्लू कहते हैं। एक हथियार रखते हैं, किसका, हड्डी का एक हथियार बनाते हैं जिसे क्या कहा जाता है, हारपून कहा जाता है। और किसका शिकार करते हैं, सील मछली का शिकार करते हैं। क्यों करते हैं, सील मछली को ये खाते भी हैं, बाद में अपने इग्लू के अंदर ले जाते हैं, फ्रीजिंग की वजह से वो खराब तो होती नहीं है, और साथ में उसकी चर्बी से अपने इग्लू को गर्म रखने में भी उसका क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। साथ में ये एरिया है जो आपको दिख रहा होगा, तो ये कौन सा एरिया है, ये विषुवत रेखा का एरिया है। विषुवत रेखा का एरिया की क्या विशेषता है, हाई टेम्परेचर और हाई रेनफॉल। तो high temperature plus high rainfall दोनों मिलके क्या चीज बनती है, यह बनती है हाई बायोडायवर्सिटी। तो यहाँ पे फ्लोरा और फोना बहुत रिच उसमें पाया जाता है और जंगल है वो बहुत क्या है, घने होते हैं। तो यहाँ भी ट्राइब पाई जाती है। तो जैसे ये अमेजन का एरिया हो गया साउथ अमेरिका के अंदर, अफ्रीका के अंदर ये कांगो बेसिन हो गया, और अपने ये इंडोनेशिया वाला क्षेत्र हो गया। इसके अंदर अपन क्या चीज देखते हैं, इसके अंदर लोग क्या करते हैं, गैदरिंग भी करते हैं और हंटिंग भी करते हैं। जैसे ये है, यहाँ पे पिग्मी पाए जाते हैं, यहाँ पे पापुआ न्यूगिनी इस ये जनजाति पाई जाती है, अमेजन बेसिन में बोरो पाए जाते हैं। तो आपसे ये भी पूछ सकता है किस क्षेत्र में पाए जाते हैं। ये लोग भी क्या करते हैं, ये भी नोमेडिक की तरह ही रहते हैं, ट्राइब्स हैं ये, नोमेडिक तो नहीं कहेंगे ये ट्राइब्स है, लेकिन ये हंटिंग गैदरिंग करते हैं। तो अपनी जो इनिशियल जो चीज चल रही है हंटिंग और गैदरिंग वाली जो PRIMARY ACTIVITY है वो कहाँ कहाँ की जाती है। अब दूसरी चीज देखेंगे, ये ऊपर का ये रीजन है, ये डेजर्ट है, यहाँ पे डेजर्ट है, पैटागोनिया का डेजर्ट है, आटाकामा, चिली में आटाकामा, और यहाँ पे पैटागोना, पैटागोनिया किसके अंदर, अर्जेंटीना के अंदर। ऑस्ट्रेलिया का ये रीजन पूरा क्या है, डेजर्ट है। ये यहाँ पे कौन सा डेजर्ट है, गोबी का डेजर्ट है। यहाँ पे क्या है, अरब का डेजर्ट है। अब आप इसके अंदर देखेंगे कि ये जो डेजर्ट वाला रीजन है इसके अंदर भी क्या है, चीजें बहुत कम होती है। यहाँ पे एक बताना भूल गए, यहाँ कालाहारी का डेजर्ट है। तो यहाँ पे कालाहारी के डेजर्ट में कौन सी जनजाति पाई जाती है, बुशमैन जनजाति पाई जाती है। सहारा के डेजर्ट में कौन सी जनजाति पाई जाती है, यह मसाई जनजाति पाई जाती है। अरब के में बद्दू पाए जाते हैं। यहाँ कौन पाए जाते हैं, किर्गीज पाए जाते हैं। और <clears throat> ऑस्ट्रेलिया के डेजर्ट में ऐसे कोई स्पेसिफिक ट्राइब नहीं पाई जाती जिसे आपको कॉन्टेक्स्ट देके पूछा जाएगा। और यही जो जनजातियां हैं बेसिकली जो डेजर्ट वाली जो जनजातियां हैं यही हैं जो आपको याद रखनी। ये क्या करती हैं, ये पशुपालन करती हैं, लेकिन किस तरीके का, जीविका चलाने वाला पशुपालन। जैसे पशु पाल लिए, उन, उनके उत्पाद खा लिए, उनका मांस खा लिया, उस तरीके से अपना जीवन पालन पशुपालन करते हैं। लेकिन बुशमैन है ये कंप्लीटली हंटर और गैदरर हैं। ये क्या है, पशुपालन नहीं करते। पशुपालन मुख्य कार्य किसका है, अगर ऑप्शन में आ जाए तो मसाई जनजाति है वो पशुपालन पे फोकस करती है बहुत ज्यादा, और जो किर्गीज जनजाति है वो पशुपालन पे फोकस करती है। नोमेडिक जो पशुचालन चारण है उसमें क्या होती है कि वो लोग क्या करते हैं, एक मौसम विशेष में जब बारिश होती है या सर्दी गर्मी का जो मौसम आता है तो उसमें क्या होता है, सर्दी में वो एरिया जम जाता है, गर्मी में वहां दोबारा घास के मैदान बन जाते हैं, जैसे मसाई वाले एरिया में होता है या हिमालय की जो हाइट्स है उनके ऊपर होता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे हमारे यहाँ पर कौन है, गुजर बकरावल हैं, गद्दी लोग हैं, भोटिया लोग हैं। इधर कौन है, ये किर्गीज लोग हैं। तो ये लोग क्या करते हैं, जब ये पशु पशुओं के लिए जब अनुकूल स्थिति बन जाती है तो उस एरिया में जाते हैं, फिर वहां से माइग्रेशन करते हैं। इसको क्या बोला जाता है, ऋतु प्रवास बोला जाता है, सीजनल माइग्रेशन बोला जाता है। तो ये हंटिंग गैदरिंग की एक मोटी इमेज आपके सामने है। साथ में ये कुछ रीजन है, ठंडे एरिया जो है ना, जैसे ऑस्ट्रेलिया के जो पूर्वी क्षेत्र है वहां पे, अफ्रीका के दक्षिणी अफ्रीका वाला रीजन और अर्जेंटीना और ब्राजील का ये क्षेत्र, पूरा मध्य यूरोप वाला क्षेत्र और उत्तरी अमेरिका में संयुक्त राज्य और कनाडा के आसपास का ये क्षेत्र। इसमें क्या है, शीतोष्ण घास के मैदान, टेम्परेट ग्रासलैंड पाए जाते हैं। इनको रीजनल नेम नेम इनके अलग अलग हैं। जैसे अमेरिका में इनको क्या कहा जाता है, प्रेरी कहा जाता है, जो कि आपसे पूछ सकता है। यहाँ पे इनको क्या कहा जाता है, स्टेपीज कहा जाता है यूरेशिया के अंदर। यहाँ पे इनको क्या कहा जाता है, ब्राजील के अंदर लानोज कहा जाता है। अफ्रीका में वेल्ड्स कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया में क्या कहा जाता है, डाउन्स कहा जाता है। इनके अंदर क्या होता है, इनके अंदर अच्छी घास होती है, पौष्टिक घास होती है और काफी बड़े समतल मैदान होते हैं। तो इन पे एक तो जो फार्मिंग होती है, कॉमर्शियल फार्मिंग, बड़े बड़े रेंच बड़े बड़े फार्म बना के फार्मिंग होती है। दूसरी यहाँ पे डेयरी फार्मिंग होती है, रेंचेज बना दिए जाते हैं और उनके अंदर बड़े स्तर पे क्या किया जाता है, व्यापारिक स्तर पे पशुपालन किया जाता है। तो मैप के अंदर आपको इन एरियाज को क्या है अपने दिमाग में रखना है, क्योंकि आगे बार बार ये चीज आएगी। तो इनका जब मैं वहां पे नाम लूंगा तो आपके को ये विजुअलाइज करना है कि ये मैप के ऊपर कहाँ लोकेट है। अब हम नोमेडिक जो हार्डिंग है उसकी बात करते हैं। तो इसमें अपन बात करें कि ये जो PRIMARY ACTIVITY है बिल्कुल, और ये शुरुआती जो चीजें हैं मानव ने जैसे पशुपालन सीखा था उस तरीके की चीज है। इसमें क्या किया जाता है, इसके अंदर एनिमल्स फूड के लिए, क्लॉथ के लिए, शेल्टर के लिए, हर चीज के लिए क्या किए जाते हैं, पाले जाते हैं। जो उनकी हड्डी से, खाल से, इनसे वस्त्र, उपकरण, घर, जो अपना आवास स्थान है उसकी चीजें, खाना, हर चीज इन्हीं से क्या है प्राप्त की जाती है। मतलब इनका जीवन कहीं ना कहीं पूरी तरह पशुपालन पे, जैसे किर्गिज लोग है या <clears throat> बद्दू लोग है, मसाई लोग है, तो इनका जीवन पूरी तरह क्या है, ऐसी ट्राइब्स हैं जिनका जीवन पूरी तरह पशुओं के ऊपर ही निर्भर रहता है। दूसरी चीज क्या है, ये एक स्थान से दूसरे स्थान पे क्या करते हैं, माइग्रेशन करते हैं। अपने इसके बारे में बात की थी। और community occupies a well identified territory. Her community होती है ना, उसका एक निश्चित एरिया होता है जिसके अंदर वो क्या करती है, पशुपालन करती है। ट्राइब्स के अंदर क्या बात होती है कि ट्राइब्स होने को ट्राइब्स होती है, एनवायरनमेंट के साथ अनुकूलन करके रहती है, पर दो ट्राइब्स एक दूसरे की लैंग्वेज नहीं समझती और वो एक दूसरे को कहीं ना कहीं विरोधी मानती है। उसका कारण सीधा सा क्या है, क्योंकि वो ट्राइब है वो रिसोर्स के लिए कंपटीशन करती है, तो कंपटीशन होने की वजह से उनके अंदर क्या है, वो कई बार झड़प में बदल जाता है, कई बार वो आपसी तनाव में बदल जाता है। अब अपन देखते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट जो रीजंस है, इसके जो थ्री इंपॉर्टेंट रीजंस है। पहला है वो अटलांटिक शोर से लेकर नॉर्थ अफ्रीका के ईस्टवर्ड से शुरू होकर अरेबियन पेनिनसुला तक जाता है, जो कि अपने देखा था, और फिर आगे मंगोलिया तक चला जाता है। सहारा डेजर्ट, फिर अरब डेजर्ट और फिर आगे मंगोलिया का, कजाकिस्तान से होते हुए मंगोलिया के डेजर्ट तक चला जाता है। दूसरा रीजन है वो बता रहा है कि टुंड्रा वाला जो रीजन है, एस्किमो लोगों की जो बात की थी, वो लोग, उन लोगों में से भी कुछ लोग क्या है, रेनडियर का पशुपालन में रेनडियर पालन करते हैं, तो वो वाला रीजन है। और तीसरा जो रीजन है वो है साउदर्न हेमिस्फीयर, और इसमें साउथ वेस्ट अफ्रीका और मेडागास्कर का जो रीजन है वो आ जाता है।
इसके अंदर क्या चीज होती है, इसकी कुछ करैक्टरिस्टिक है कि ये लोग क्या करते हैं, माइग्रेशन करते हैं, वर्टिकल माइग्रेशन भी करते हैं और हॉरिजॉन्टल माइग्रेशन भी करते हैं। जैसे मसाई है, मसाई क्या करेंगे कि रेन आई तो दूर तक जब हरियाली फैल गई तो दूर तक घास की तलाश में दूर तक अपने पशुओं को चराने के लिए लेके जाते हैं। जैसे अपने भारत में बात करें तो जो राजस्थान के जो गडरिये होते हैं तो वो क्या करते हैं, वर्षा काल में जब वो बारिश होती है तो उधर जब उनकी तरफ हरियाली होती है तो वो वापस लौट जाते हैं, और शीतकाल में जब सूखा पड़ता है उधर चारे की चीजें नहीं होती तो वो अदर रीजन में जाके जहाँ उनको खुली कुछ चारा घास कुछ घास मिल सकती है उधर वो क्या करते हैं, माइग्रेशन करते हैं। तो ये तो हो गया हॉरिजॉन्टल। वर्टिकल क्या होता है कि जो पहाड़ी ढलानों पे क्या होता है कि एक आइस लाइन होती है। आप GEOGRAPHY में आपने इस चीज को पढ़ा होगा कि जैसे मान लीजिए ये आइस लाइन है, ये आइस लाइन है, इसके ऊपर क्या होगा, नवंबर में मान लो बर्फ जम जाएगी इसके ऊपर वाले रीजन में, फिर क्या होगा, ये लोग उस टाइम पे नीचे आ जाएंगे, पर जैसे ही मार्च आएगा तो ये एरिया पूरा दोबारा से ग्रासलैंड में बदल जाएगा, तो ये वापस क्या है, ऊपर जाएंगे अपने पशुओं को लेके। तो पहाड़ी के ढलानों पे जब ऊपर से नीचे माइग्रेशन किया जाता है उसको, उसको क्या कहा जाता है, वर्टिकल माइग्रेशन कहा जाता है। हिमालय में गुजर बकरावल जो लोग हैं, गद्दी है, भोटियाज है, वो करते हैं। इनका नाम देके आपसे क्वेश्चन बना सकता है कि कौन से हैं जो माइग्रेशन करते हैं, ये चीज आपसे पूछ सकता है। The number of pastoral nomads has been decreasing. अब ये इसमें बात आई कि भाई जो नंबर ऑफ पोस्चरल जो नोमेड्स है वो डिक्रीज हो रहे हैं। आपसे सीधा सवाल बन सकता है कि इसमें से क्या कारण नहीं है, तो आपके एनसीईआरटी में दो फैक्टर दिए हैं, आपको ये दो ही याद रखने हैं। इम्पोजिशन ऑफ पॉलिटिकल बाउंड्रीज। अब देखिए, मान लीजिए कि भाई गुजर बकरावल परंपरागत रूप से, या मान लो कि ऊपर कोई जनजाति है, कजाकिस्तान की कोई जनजाति है, वो आगे तक जाती थी, लेकिन अब मान लो कि साइड में तजाकिस्तान बन गया या उज्बेकिस्तान बन गया, उधर वो क्या है, बाउंड्री होने की वजह से उधर नहीं जा सकते। या मान लीजिए कि राजस्थान के जो बंजारे थे वो पूरे थार के डेजर्ट में पूरे में घूमते थे, लेकिन अब बाउंड्री बनने की वजह से वो इधर उधर नहीं जा सकते। तो ये पॉलिटिकल बाउंड्रीज है क्या करती हैं, ये एक सीमा रेखा खींच देती हैं। दूसरी चीज क्या हुई कि न्यू सेटलमेंट्स प्लान आ गए। गवर्नमेंट्स क्या कर रही हैं, अब इनको एक जगह पे सेटल कर रही है, इनके वेलफेयर की स्कीम चला रही है, इनको क्या कर रही है, बसा रही है। या जो पहले जो खाली जमीन थी जो इसके लिए पशुचारण का इस्तेमाल करते थे, आज उसके ऊपर कोई दूसरी इकोनॉमिक एक्टिविटी होने लग गई। तो अब इनके लिए क्या है, जो एक लैंड चाहिए थी, जो रिसोर्स चाहिए थी, वो अब कम पड़ रहे हैं, तो इसी संघर्ष वाला पैसा बन गया। तो ये लोग क्या है, अब धीरे धीरे इस पैसे को क्या है, छोड़ रहे हैं। अब हम बात करते हैं कॉमर्शियल लाइव स्टॉक की। कॉमर्शियल लाइव स्टॉक पिछला हमने देखा था, वो नेचर के साथ पूरी तरह जुड़ा था। कॉमर्शियल क्या है, संभववाद की तरफ जाएगा। संभववाद क्या कहता है कि आदमी के अंदर क्षमता है नई चीजें बनाने की, नई चीजें करने की। तो ये चीज भी इसी चीज के ऊपर फोकस करती है कि जो वो घूम घूम के पशुपालन कर रहे थे, बारिश के ऊपर डिपेंड थे, ये क्या करेंगे, ये ऐसी जगह बनाएंगे जहां पे पशुओं को सारी फैसिलिटी क्या करेंगे, प्रोवाइड करवाएंगे और उनसे मैक्सिमम यूटिलाइजेशन आउटकम प्राप्त करेंगे। इसके अंदर हम देखें कि नोमेडिक से हटके जो ये चीज आप देख पा रहे होंगे, सॉरी, ये चीज जो आप देख पा रहे होंगे कि नोमेडिक से हटके कॉमर्शियल लाइव स्टॉक है वो क्या है, ऑर्गेनाइज्ड है और कैपिटल इंटेंसिव है, मतलब इसके अंदर ज्यादा पूंजी लगती है और ज्यादा व्यवस्थित होता है ये उसकी तुलना में। दूसरी इसके अंदर बात है कि ये वेस्टर्न कल्चर है, भाई पूंजी और व्यवस्था की जब बात आएगी, तकनीक ज्यादा पूंजी की जरूरत पड़ेगी, तो सीधी सी बात है कि ये जो विकसित देश हैं जिनके पास ज्यादा ये संसाधन है, तकनीक है, पूंजी है, वही लोग इसको कर पाएंगे। तो ये वेस्टर्न कंट्रीज जो है वो ही इसको ज्यादा क्या है प्रैक्टिस करते हैं। These ranches cover large area and divides into number of parcels. अब इसमें पार्सल वाली जो कंसेप्ट है आपने एनसीईआरटी में देखी होगी। मैं आपको एक बात फिर बताना चाहूंगा कि आप जब पढ़ते रहें तो साथ में अपने एनसीईआरटी का चैप्टर खोल के रखें, ये पढ़ने का सबसे बेस्ट तरीका है। आपका कुछ और बातों पे ध्यान जाएगा, शायद उन पे मेरा नहीं गया हो। तो आप चैप्टर को पढ़ते रहें, वीडियो को देखते रहें, सुनते रहें, और जो इंपॉर्टेंट जहां पे चीज बताई जा रही है, जो लाइन बताई जा रही है, ये बिल्कुल आपकी एनसीईआरटी की की लाइन्स है, तो आप उनको क्या करें, अंडरलाइन करें, ताकि आपको सवाल का जो एक पैटर्न है उसको समझने में सहायता मिले। जो पार्सल की जो कंसेप्ट आई है उसमें क्या होता है कि मान लीजिए ये रेंच है आपका, इसमें ये क्या करते हैं, इस रेंच को चार भाग में बांट देते हैं। इसमें क्या करेंगे, पशुओं को चराएंगे, इसमें क्या करेंगे, छोटे बच्चों को रखेंगे, इसमें क्या करेंगे, जो दूध देने वाले पशु हैं उनको रखेंगे, इनमें कौन से पशु रहेंगे, मान लो जो हीट में है, जो दूध नहीं दे रहे, उस तरीके के पशु हैं। तो इस तरीके से एक रेंज को पार्सल में बांट देते हैं और उसको स्पेशलाइज्ड तरीके से क्या करते हैं, यूटिलाइज करते हैं। यह पार्सल की कंसेप्ट है। फिर इसमें है कि number of animals in a pasture is kept according to the carrying capacity. अब एक जो चारागाह है उसके अंदर कितने पशु रखे जाएं, उसके अंदर इतने ही पशु रखे जाएंगे जितने पशुओं को उसके ऊपर पाला जा सकता है। भाई उसके अंदर जो चारे की उपलब्धता है या उनके लिए एक जगह, जो पशु के लिए एक निश्चित एक्टिविटी के लिए जो जगह चाहिए, जितनी को वो होल्ड कर सकता है उतनी पशु उसके अंदर क्या किए जाते हैं, पाले जाते हैं। और इसके अंदर सबसे बड़ी बात क्या है, ये आपको ध्यान रखनी है कि one type of animals reared किए जाते हैं, मतलब एक तरीके के ही पशु पाले जाते हैं। जैसे गाय का फार्म हो गया, स्पेशलाइज्ड होते हैं। पहले एक लाइन आई थी कि ये स्पेशलाइज्ड एंड ऑर्गेनाइज्ड होता है और कैपिटल इंटेंसिव होता है। तो उनकी नस्ल सुधार करना, उनकी बीमारियों उनकी बीमारियों के ऊपर काम करना, इस तरीके की क्या है चीजें इसके अंदर फोकस के साथ की जाती हैं। देखो ये genetic improvement, disease control, health care, ये सारी चीजें की जाती है। इसके लिए पूंजी भी चाहिए, विशेषज्ञता भी चाहिए, और इससे क्या होता है कि इनके पास बेहतर क्वालिटी के और जो आगे पशु है वो आते चले जाते हैं। इसके क्षेत्र की बात करें तो अपन ने देखा था कैंटाबरी घास के मैदान है न्यूजीलैंड के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर डाउन्स है, अर्जेंटीना के अंदर पंपास है, उरुग्वे वही वाला पंपास वाला रीजन है, और अमेरिका के अंदर प्रेरी वाला जो क्षेत्र है उसके अंदर क्या किया जाता है, ये डेयरी फार्मिंग बहुत बड़े स्तर के ऊपर किया जाता है। अब है अपनी एग्रीकल्चर की जो चीजें हैं उसमें अगली चीज क्या है, इसमें जो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर है बेसिकली उसके बारे में हम बात करेंगे। जैसे अभी हम पशुओं के बारे में बात करें तो पशुओं में हमने देख लिया कि घूम फिर के पशु चरा रहे हैं ना, उसी तरीके से कृषि में भी घूमने फिरने वाली बात होती है, तो उसको बोला जाता है शिफ्टिंग एग्रीकल्चर। जब किसान एक जगह पे स्थित ना रहकर, और विशेष करके किसमें होता है, ट्राइब्स में होता है। ट्राइब्स क्या करती है कि उनके पास तकनीक का स्तर कम होता है और लैंड क्या है उसको फर्टाइल करने के लिए उनके पास फर्टिलाइजर वर्टिलाइजर की फैसिलिटी नहीं होती, तो वो क्या करते हैं कि जैसे ये एरिया है, जैसे ये एरिया है, इस एरिया में इन्होंने एग्रीकल्चर कर ली, इस एरिया को क्या किया, पहले स्लैश करेंगे यानी काटेंगे, फिर उसको जला देंगे, तो वो भूमि जो तैयार होगी उसी को अपने जो परंपरागत उपकरण है उनसे जोत के उसके अंदर कृषि कर लेंगे। फिर इस एक दो साल एक दो फसल लेने के बाद जब ये एरिया फर्टाइल नहीं रहेगा तब इस पैच के अंदर ऐसा ही करना शुरू कर देंगे। तो इसको क्या है, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर कहा जाता है, स्लैश बर्न एग्रीकल्चर भी कहा जाता है। इस तरीके के नाम देकर आपसे क्या है क्वेश्चन पूछ सकता है। अलग अलग स्थानों पर इसे अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे वियतनाम में रे कहते हैं, मेडागास्कर है उसके अंदर टावी कहते हैं, है ना, और मिल्पा कहते हैं, लोगन कहते हैं। ये जो नाम है, आप एक लिस्ट है, इसको आप पूरी देख लीजिए। आपकी एनसीईआरटी के अंदर ये चार पांच नाम दिए गए हैं, लेकिन फिर भी आप इनसे मिलते जुलते नाम है वो देखें। साथ में आप एक होमवर्क के तौर पे क्या करें कि इंडिया में इसको अलग अलग नामों से, जैसे भाई झूमिंग है नॉर्थ ईस्ट में कहा जाता है, दीपा है, पेड़ा है साउथ में कहा जाता है, कुमारी बिंगा है वो झारखंड और इस रीजन में कहा जाता है। तो इंडिया में इनके जो क्या नाम है स्थानीय स्तर पर, उसकी भी आप एक लिस्ट अपनी तरफ से तैयार कीजिए, क्योंकि इससे जुड़ता हुआ संभावित जो सवाल है वो कहीं ना कहीं आपसे पूछा जा सकता है। या जब अपने इंडियन GEOGRAPHY में पढ़ेंगे ये चीजें तो वहां पे आपको चीजों को, फैक्ट्स को याद रखने में या रिलेट करने में क्या है आपको आसानी रहेगी। इसकी कुछ चीजें हैं वो अपन देख लेते हैं कि ये प्रिमेटिव होती है, बिल्कुल अपन ने बात कर ली, प्रिमेटिव होती है। और इसमें क्या होता है, ये इंटेंसिव सब्सटेंस होती है, मतलब इसके अंदर क्या है, आजीविका जीवन निर्वाह के लिए की जाती है। इसका व्यापार व्यापार से इन चीजों से कोई नहीं होता, जो किया जाता है ना पूरा वो कंज्यूम कर लिया जाता है, उसको अपने उपयोग के लिए ही बनाया जाता है। प्रिमेटिव सब्सटेंस एग्रीकल्चर है, इसमें क्या चीजें हैं, इसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन के नाम से ब्रॉडली एक तरीके से जाना जाता है। ट्राइब्स के अंदर ये बेसिकली होती है और ट्रॉपिकल एरियाज में विशेष करके साउथ अफ्रीका में, अफ्रीका में, साउथ सेंट्रल अमेरिका में, साउथ ईस्ट एशिया में, इन एरियाज के अंदर क्या है ये है। तो ये जो नाम दिए है ना अलग अलग जगह पे क्या कहा जाता है, इससे आपको ये भी समझने में सहायता मिलेगी कि ये किन किन एरिया में होती है। आपको मोटे मोटे मैं नाम बताता हूँ। देखो वियतनाम में होती है, इसे इसको रे कहते हैं, मेडागास्कर में इसको टावी कहते हैं, मैक्सिको में इसको मिल्पा कहते हैं। ये इन्होंने मैक्सिको में आप मोटा सा नाम याद रखें मिल्पा, ये अलग नाम है, कोमाइल नाम दिया है, लेकिन मिल्पा को ही बेसिकली माना जाता है। और रोको कहा जाता है ब्राजील के अंदर, फिलीपींस में कैनिंग कहा जाता है, म्यांमार में तुंगा कहा जाता है, श्रीलंका में चेना कहा जाता है और लदांग कहा जाता है इंडोनेशिया में। तो ये मोटे मोटे नाम है, इनसे आपकी एक इमेज भी बन गई होगी कि ट्रॉपिकल रीजन अपन ने यहीं पे बात की थी, तो यहीं पे ये एग्रीकल्चर क्या है होती है। अब अपन बात करते हैं इंटेंसिव सब्सटेंस एग्रीकल्चर की। इंटेंस हो जाएगी तो क्या हो जाएगी, अब घूमे फिरेंगे नहीं, अब क्या करेंगे, एक जगह बना लेंगे, उस जगह के ऊपर क्या करेंगे, उसी जगह से जैसे अपने होती है बेसिकली इंडिया में जो मोस्ट ऑफ एग्रीकल्चर जो तरीका है वो कौन सा है, इंटेंसिव सब्सटेंस है कि गहन निर्वहन कृषि की जाती है। जोतों को आकार पॉपुलेशन की वजह से, इनकी वजह से क्या है, लगातार छोटा होता जा रहा है और उसी के अंदर अपने परिवार के भरण पोषण लायक चीजें क्या है उगा ली जाती हैं। Found in densely populated populated regions. अब डेंसली पॉपुलेटेड रीजन अपन ने पॉपुलेशन में देखा ही था, इसमें आपको अब कोई डाउट नहीं होना चाहिए भाई। साउथ ईस्ट एशिया है, साउथ एशिया है पूरा, इसके अंदर क्या है, डेंस पॉपुलेशन है, डेंस पॉपुलेशन है, उनके अंदर ही ये ज्यादा की जाती है, विशेष करके मानसूनी एशिया वाले रीजन। तो इंडिया की जैसे मैंने आपको बात की थी, बांग्लादेश, इंडिया, म्यांमार, इनमें क्या है ये यह एग्रीकल्चर की जाती है। इसमें होती क्या क्या चीजें हैं, इसके अंदर इंटेंसिव जो सब्सटेंस एग्रीकल्चर होती है ये dominated by wet paddy cultivation होती है। एक तो इसमें क्या होता है, चावल वाली और चावल विहीन दो भागों में इसको बांट लिया जाता है। तो एक तो ऐसी एग्रीकल्चर होती है जो डोमिनेट होती है किसके द्वारा, चावल के द्वारा। अब चावल कहाँ पे होगा, चावल वहां पे होगा जहां पे बारिश अच्छी होती है, इरिगेशन क्या है अच्छा हो जाता है। इसमें क्या किया जाता है, लैंड होल्डिंग क्या है पॉपुलेशन की वजह से छोटी होती है, पूरी सब्सटेंस की बात है। चावल और वो तो बस दो प्रकार हैं, जहां पे वर्षा अच्छी होगी, सिंचाई के अच्छे साधन होंगे, वहां चावल उगा लिया जाएगा, बाकी क्षेत्र में मोटे अनाज या गेहूं वेहूं उगा लिया जाएगा। उसमें अपने को नहीं जाना, अपने को इसकी करेक्टरिस्टिक पे फोकस करना है। ज्यादा पॉपुलेशन, लैंड साइज छोटा, फैमिली लेबर को इसमें इस्तेमाल किया जाता है, परिवार के सदस्य इसमें काम करते हैं। मशीनरी का जो लेवल है वो क्या होता है, बहुत लिमिटेड होता है। क्यों होता है भाई, तकनीक और पूंजी की इनके पास क्या है कमी होती है, और लैंड इतनी छोटी होती है कि उसके अंदर आप बहुत बड़ी मशीनरी इस्तेमाल भी करते हो तो उसका कोई इकोनॉमिक आउटपुट नहीं निकलता। और जो श्रम है वो पॉपुलेशन की वजह से क्या है सस्ता होता है, तो वो मशीनरी के ऊपर नहीं जाते। एग्रीकल्चर जो यील्ड है ना पर यूनिट एरिया क्या है ज्यादा होता है, लेकिन पर पर्सन क्या है लो होता है। तो आपका सवाल बनेगा यहां से, कॉमर्शियल एग्रीकल्चर जब आप पढ़ेंगे, फार्म वाली जो एग्रीकल्चर पढ़ेंगे, उसमें और इसमें ये बहुत बड़ा फर्क है कि उसके अंदर बहुत बड़ी लैंड होती है, उस बड़ी लैंड के हिसाब से तो उसमें उत्पादन कम होता है, लैंड होल्डिंग उत्पादन कम होता है व्यापारिक कृषि में, लेकिन पर पर्सन एक ही आदमी लगभग 500 बीघा को मशीन से एग्रीकल्चर कर रहा है तो पर पर्सन वहां उत्पादन ज्यादा होता है। यहाँ एक बीघा जमीन है, एक बीघा जमीन की साइज के हिसाब से उत्पादन ज्यादा होता है, लेकिन उसमें छह लोग लगे हुए हैं तो लोगों के हिसाब से क्या है, उत्पादन कम होता है। तो इसको क्लियरिटी के साथ समझना है, यही आपके सवाल बनने वाले हैं, इसके अलावा कोई सवाल आपसे नहीं पूछा जाएगा, कोई ऐसे आसमान से कोई सवाल नहीं आएगा। अब दूसरी जो चीज थी उसमें क्या था, अदर देन पैडी, तो इसमें क्या है, चावल नहीं है। क्यों नहीं है भाई? रिलीफ, क्लाइमेट, सोइल और अदर ज्योग्राफिकल फैक्टर की वजह से क्या है, वहां पे प्रैक्टिकल नहीं है क्या चावल उगाना, बारिश नहीं हो रही, सूखा है, मिट्टी सपोर्ट नहीं कर रही, टेरेन ऐसा नहीं है जिसपे चावल उगाया जा सके, तो वो चावल नहीं होगा, वहां अदर क्रॉप्स होंगी। तो इसमें अदर क्रॉप्स के नाम दिए हैं, वीट, सोयाबीन, बार्ले, सोरगम, ये सारी जो है ये उगाई जाती हैं। कहाँ पे? चाइना में, मंचूरिया में, नॉर्थ कोरिया में और नॉर्थ जापान में ही क्या की जाती है, की जाती है। भारत की अगर बात करें तो अपना जो वेस्टर्न पार्ट ऑफ है गंगेटिक प्लेन का, उसके अंदर क्या किया जाता है, ड्राई जो एरिया है और साउदर्न जो इंडिया है उसके ड्राई एरियाज में ये सोरगम और ये सोयाबीन में एमपी में जैसे ये उगाई जाती हैं। तो इसको आपको समझना है, दोनों को क्या है एग्जाम्पल्स में ध्यान रखना है कि वीट है वो इसके अंदर नहीं आता, राइस वाली में राइस ही डोमिनेट होता है, इसमें वीट, सोयाबीन, सोरगम और जो अदर क्रॉप्स हैं, कोर्स क्रॉप्स हैं, वो इसके अंदर क्या है आ जाती है। अब प्लांटेशन एग्रीकल्चर की बात करें, प्लांटेशन एग्रीकल्चर की बात यह है कि जब अंग्रेज आए थे या कॉलोनीज के जो यूरोपियन कंट्रीज वाले जो लोग थे, उन लोगों ने क्या किया कि उन्होंने अपनी जरूरत के लिए उनको कच्चा माल चाहिए था, जैसे उनको चीनी के लिए चाहिए था गन्ना और उद्योगों के लिए चाहिए था उनको रबड़, चाय कॉफी की मांग थी तो वो चीज उनको चाहिए थी। तो उन्होंने क्या किया, जहां पे उपयुक्त जलवायु थी, भले ही वहां का वो प्लांट नेटिव हो या ना हो, मतलब प्राकृतिक रूप से वहां पे उगता हो या ना उगता हो, इन लोगों ने क्या किया भाई, इन लोगों ने वहां पे जाके वो प्लांट लगाए और वहां से जो इस लेबर थी ना, जो उस चीज को करना जानती थी, उसको वहां पे लेके गए। आपने वेस्ट इंडीज के अंदर नाम देखे होंगे, राम नरेश सरवन। एक देश है मॉरिशस, जहां आपको पता है भोजपुरी भाषा है और वहां के लोग ही बहुसंख्यक हैं। तो मॉरिशस के अंदर, वेस्ट इंडीज के अंदर ये क्या है, जो बंगाल का क्षेत्र था पहले, इसके अंदर बिहार, उड़ीसा, ये सारा क्षेत्र आता था। तो यहाँ से लोगों को क्या करके माइग्रेट करके वहां पे ले जाके उन्होंने बसा दिया, क्या करने के लिए, गन्ना पैदा करने के लिए। तो इस तरीके से ये जो यूरोपियन कॉलोनियल जो पावर्स थी, उन्होंने क्या किया, ये लेकर गए दूसरी जगह पे और वहां पे ले जाके बसा दिया। तो एक तो इसका कारण क्या है, किस तरीके से मर्ज हुआ, तो यूरोपियन जो कॉलोनियल जो पावर्स थी उनका इसके अंदर क्या है, रोल है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। दूसरा ये है इसके अंदर tea, coffee, cocoa, rubber, cotton, oil palm, sugar cane, banana, ये सारी चीज पाइनएप्पल उगाई जाती है। अब इनमें से क्रॉप का नाम दे देगा और पूछ लेगा कि कौन सी क्रॉप, आपके एनसीईआरटी में शायद पीछे क्वेश्चन दिया भी है, कौन सी क्रॉप है वो प्लांटेशन एग्रीकल्चर में नहीं आती। तो ये आपको क्या है बिल्कुल याद कर लेने हैं। यहां से क्या है आपका जो नॉर्मल फैक्चुअल सवाल है वो सीधा बन सकता है। इसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या होती है, बड़े एरिया के अंदर एग्रीकल्चर की जाती है, बहुत ज्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट किया जाता है, मैनेजरियल और जो टेक्निकल चीजें होती है वो क्या है ज्यादा होती है। क्यों भाई, पूंजीपति अपने लिए काम करवा रहे हैं तो पूंजीपति किसके लिए काम करता है, लाभ के लिए। लाभ कब होगा, जब बड़े से बड़े क्षेत्र में ज्यादा से ज्यादा उत्पादन वो प्राप्त करेगा और उस उत्पादन को वो कोशिश करेगा कि बारहमास फसल ले, ताकि बाजार के अंदर आपूर्ति लगातार बनाए रखे और बाजार के अंदर से लाभ ले सके। तो ये जो कॉलोनियल जो पावर्स थी ये क्या करती थी, ये कॉलोनियल पावर्स लाभ के लिए काम करती थी। तो इन्होंने क्या किया, वहां पे पैसा लगा दिया और एक कुर्सी डाल के खुद बैठ गए या अपना कोई एक अधिकारी नियुक्त कर दिया जो लगातार उन चीजों को क्या है वाचिंग करता रहता था कि भाई कोई बीमारी आ रही है तो छिड़काव करवा दो, कोई समस्या आ रही है तो उस चीज की आपूर्ति करो। और इसमें क्या किया जाता है कि सिंगल क्रॉप कल्टीवेशन किया जाता है। जैसे अपने स्पेशलाइज्ड जो चीज देखी थी किसके अंदर, डेयरी फार्मिंग में, कि एक ही पशु को पाला जाता है। तो अब जैसे चाय का बागान होगा तो चाय का बागान होगा, कॉफी का होगा तो कॉफी का होगा, उनमें ज्यादा चीजें घुसाई नहीं जाती। लेकिन एक चीज आपको मैं बता दूं कि कॉफी के जो बागान होते हैं, कॉफी को क्या किया जाता है, तेज धूप से और उन चीजों से बचाने के लिए क्या कर दिया जाता है, केला के पेड़ लगा दिए जाते हैं। कॉफी के बागान कहां पर है, कॉफी के बागान है ब्राजील के अंदर, उनको क्या कहा जाता है, फेजेंडा कहा जाता है। तो इस तरीके से आपको क्या है थोड़ी सी कुछ चीजों को समझ लेना है। इसमें चीप लेबर चाहिए। अब इतने बड़े बागान के अंदर अब जैसे चाय की पत्तियां हैं, चाय की पत्ती अगर कोई छांट रहा है तो चाय की पत्ती छांटने के लिए क्या है, बहुत बड़े स्तर पे क्या है हमको लेबर चाहिए। लेबर अगर महंगा होगा तो हमारी कॉस्ट क्या है बढ़ जाएगी, कॉस्ट बढ़ जाएगी तो हमारी एक्टिविटी क्या है इकोनॉमिक नहीं रहेगी। उसके लिए क्या है हमें सस्ता लेबर चाहिए। तो सस्ता लेबर इसकी एक डिमांड होती है और इसके लिए गुड ट्रांसपोर्टेशन चाहिए, क्योंकि जो जैसे हमने पत्ती चुनी उस पत्ती को जहां पर उसका ट्रांसफॉर्मेशन किया जाना है, उसको गलाना है या उसका किण्वन करवाना है, क्या चीज करवानी है, पैकिंग करनी है, जो भी करना है, वहां तक उसको पहुंचाना, फिर वहां से उसको बाजार तक पहुंचाना, इसके लिए एक अच्छा ट्रांसपोर्टेशन भी इसके लिए क्या है चाहिए होता है। अब अपन देखते हैं इसके कुछ रीजन की बात करें तो ये इसके रीजन है कि फ्रेंच लोग थे, फ्रेंच लोगों ने क्या किया भाई, कोको और कॉफी उगाई कहां पे, वेस्ट अफ्रीका के अंदर। ब्रिटिश थे, इन्होंने क्या किया, इंडिया और श्रीलंका में लार्ज टी गार्डन्स लगाए, रबर प्लांट किया मलेशिया के अंदर इन लोगों ने, शुगर कैन और बनाना वेस्ट इंडीज के अंदर इन्होंने उगाया। स्पेनिश जो लोग थे वो कहां पे थे, अमेरिका में थे। अमेरिका में इन्होंने क्या किया, कोकोनट और शुगर कैन उगाया, कोकोनट उगाया अमेरिका में और शुगर कैन फिलीपींस के अंदर उगाया। और डच जो लोग थे उन्होंने शुगर कैन कहां पे उगाया, इंडोनेशिया में, और कॉफी उगाई कहां पे, फेजेंडाज ऑफ ब्राजील। तो ये आपको क्या है, ये पूछ सकता है सवाल कि कौन सी इसके अंदर तीन चीज याद रखनी है इसके अंदर, कौन सी तो फसल आती है, दूसरी चीज उसकी क्या स्पेशलाइज्ड करैक्टरिस्टिक्स हैं, क्या क्या जरूरतें हैं, high technology, high capital, cheap labour, ठीक है। चौथी चीज रखनी है कि किस कॉलोनियल पावर ने किस एरिया के अंदर कौन सी फसल उगाई है, मिलान कराने में आपका ये सवाल बन सकता है। नेक्स्ट अपना आता है extensive commercial grain cultivation. Extensive commercial जो ग्रेन कल्टीवेशन है, सॉरी, जो एक्सटेंसिव कॉमर्शियल ग्रेन कल्चर है, कल्टीवेशन है, इसके अंदर क्या चीज देखी जाती है कि बड़े जैसे पशुपालन किया जाता था बड़े रेंचेज के अंदर, बड़े फार्म्स के अंदर, तो इसके अंदर क्या किया जाता है, जो अपने घास के मैदानों की बात की थी, अमेरिका में कहां पे बात की थी, आप अब स्पष्ट तरीके से देख सकते हो पैसेज के अंदर कि अमेरिका के अंदर, अमेरिका के अंदर ये रीजन था जिसको क्या बोलते हैं, प्रेरी। रूस और यूरोप के अंदर ये रीजन था जिसको बोलते थे स्टेपी। ये क्या था, प्रेरी था, ये स्टेपी था, ये पंपास था अर्जेंटीना में, और ये वेल्ड्स है अफ्रीका के अंदर, और ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर क्या है, डाउन्स है। तो ये बड़े घास के जो मैदान है ये कहीं ना कहीं क्या है, ये हेल्पफुल हैं किस चीज में, यहाँ पे खेती के लिए जो उपकरण है उनको चलाना, बड़े बड़े फार्मों को तैयार करना, फर्टाइल लैंड होना, उपयुक्त जलवायु होना, ये सारी चीजें क्या है, हेल्प करती है बड़े लेवल पे एग्रीकल्चर करने के लिए। और इन एरियाज के अंदर घास के मैदान होने से बड़े स्तर पे पेड़ों को भी साफ नहीं करना पड़ता, तो बड़ी समतल जमीन इनको क्या है, मिल जाती है। तो इन एरिया के अंदर क्या किया जाता है, बड़े स्तर के ऊपर प्रैक्टिस किया जाता है। तो ये क्या है, इंटीरियर पार्ट्स है, semi arid lands and mid latitude के जो एरिया है उनके अंदर ये चीज की जाती है। इनके अंदर क्या किया जाता है, गेहूं है वो प्रिंसिपल क्रॉप होती है, गेहूं मुख्य। अब जैसे स्टेपी है, स्टेपी को क्या कहा जाता है, इसको दुनिया की गेहूं की टोकरी कहा जाता है या अनाज की टोकरी कहा जाता है। इसमें गेहूं के साथ फिर कॉर्न, बार्ले, ओट्स और राई, ये जो फसलें हैं ये और उगा दी जाती हैं। इसकी कुछ करैक्टरिस्टिक की अगर हम बात करें तो इसकी करैक्टरिस्टिक क्या है, इसकी करैक्टरिस्टिक है फार्म का साइज है वो लार्ज होता है, ठीक है। पूरा जो मैकेनिज्म होता है वो खेत को तैयार करके जोतना, जोत के उसमें बीज बोना, बीज बो के सिंचाई करना, सिंचाई करके फसल की कटाई करना, कटाई करके उसको वापस गोदाम में पहुंचाना, गोदाम से बाजार तक पहुंचाना, ये पूरी प्रोसेस मैकेनाइज्ड होती है। कम से कम मैनुअल लेबर इसके अंदर काम करता है। There is low yield per cap per acre but high yield per person. कम आदमी काम करते हैं तो एरिया के हिसाब से तो उत्पादन कम होता है, लेकिन व्यक्ति के हिसाब से ज्यादा होता है, जैसे कि पिछली स्लाइड में हमने बात की थी। कहां पे हुई है ये, यूरेशियन स्टेपी में, पंपास ऑफ अर्जेंटीना में, वेल्ट्स ऑफ साउथ अफ्रीका में, डाउन्स ऑफ ऑस्ट्रेलिया और कैंटरबरी प्लेन्स ऑफ न्यूजीलैंड। इनके अंदर क्या है, ये फसल होती है, जो कि अपनी सारी बात कर ली है। तो आपको क्या है, चीजों को, मैप को एक बार पूरी अच्छे से समझना है, क्लाइमेटिक जोन्स को अच्छे से समझना है। इस पे एक मैं अलग से वीडियो बना दूंगा ताकि आप इसको रिलेट कर पाए हर चीज को, क्योंकि ज्योग्राफिकल फैक्टर है ना, किसी एरिया का जो टेरेन है वो साथ में उस एरिया की जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं वही ये चीज तय करती हैं कि वहां का फ्लोरा और फोना कैसा होगा। और फ्लोरा और फोना को ही तो हम क्या कर रहे हैं, जहां पे जो चीज पाई जा रही है उसी को तो पालतू बनाया जा रहा है, उसी फसल को तो क्या किया जा रहा है, तैयार किया जा रहा है। तो उससे क्या हमें समझने में आसानी रहेगी कि कहाँ पे किस प्रकार की एग्रीकल्चर होती है और ये वहीं पर क्यों होती है। लगातार अपने को क्या करना है, दिमाग में क्या क्यों कैसे वाले जो सवाल है उनको बनाए रखना है और चीजों की जो परमुटेशन कॉम्बिनेशन को बोलते हैं कि क्या क्या इक्वेशन बन सकती है वो लगातार अपने दिमाग में बनाते रहना है ताकि हम सवाल को गैस कर सकें कि कहां से सवाल पूछा जाएगा। अब है मिक्स्ड फार्मिंग। मिक्स्ड फार्मिंग में क्या किया जाता है भाई, एक तरफ तो एग्रीकल्चर हो रही है, एग्रीकल्चर में के साथ अब जैसे चावल का खेत है, चावल के खेत के साथ एक एरिया बना दिया जाता है, जैसे चावल में पानी छोड़ते हैं उसी के अंदर छोटी श्रिम्प, छोटी मछली, ये चीज जैसे पाल ली जाती है, या जैसे फसल बोई जा रही है उसी में कुछ प्लांटेशन वाले पेड़ भी लगा दिए जाते हैं, या एक तरफ फसल की जा रही है दूसरी तरफ क्या कर लिया जाता है, पशु पाल लिए जाते हैं, एक तरफ डेयरी की जा रही है उसके साथ क्या कर दिए, जैसे मुर्गी पालन कर लिया और कुछ फसलें भी लगा ली छोटी मोटी। तो इसको मिक्स तरीके से किया जाता है। इसमें क्या चीज है, इसके जो करेक्टरिस्टिक्स हैं उस पर अपन बात कर लेते हैं, इसके एरियाज है उस पर अपन बात कर लेते हैं, यहीं से अपना सवाल आने वाला है। मिक्स्ड फार्मिंग की अगर बात की जाए तो मिक्स्ड फार्मिंग है ये highly developed parts of world है वहां पे होती है। क्यों भाई, इसके अंदर स्पेशलाइजेशन चाहिए, तकनीक चाहिए, एक ये ढांचा बनाने के लिए सारी चीजें चाहिए। तो ये कहां पे होगी, north western Europe, eastern North America. America में एक चीज ध्यान रखना कि रॉकी के इधर वाला जो एरिया है ना, ईस्ट वाला, वही क्या है, और उसमें भी बिल्कुल अटलांटिक कोस्ट वाला वही ज्यादा फर्टाइल है, ग्रेट लेक से नीचे का और मिसिसिपी तक का जो एरिया है वही ज्यादा फर्टाइल है, प्रेरी वाला रीजन, उसी के अंदर ज्यादातर एग्रीकल्चर और जो फार्मिंग वाली गतिविधियां हैं वो होती है। पार्ट्स ऑफ यूरेशिया, यूरेशिया का कौन सा, यही जो स्टेपी वाला रीजन है, इनके अंदर क्या है, ये मिक्स चीजें, ये मिक्स जो एग्रीकल्चर है ये क्या क्या है की जाती है। फार्म है वो भी क्या है, इसमें मिक्स्ड साइज के होते हैं, छोटे भी होते हैं कुछ बड़े भी होते हैं। क्रॉप्स होती हैं इसमें wheat, barley, oats, rye, maize, fodder, root crop, ये सारी होती हैं। क्यों होती हैं भाई, देखिए पशुपालन भी कर रहे हैं तो आपको फोडर भी उगाना पड़ेगा और साथ में मिक्स क्रॉप करके दो दो फसलें करके उगाते हैं। इसमें बेसिक जो चीज होती है फोकस करना कहां पर है, इसके अंदर क्रॉप रोटेशन और इंटरक्रॉपिंग बहुत बड़ा फैक्टर होता है। सवाल आएगा सीधा, क्रॉप रोटेशन किस एग्रीकल्चर उसकी बेसिक विशेषता है मिक्स्ड फार्मिंग की, इंटरक्रॉपिंग किसकी विशेषता है मिक्स्ड फार्मिंग की। क्यों, सोइल की फर्टिलिटी को बनाने के लिए इसी तरीके को यहाँ पे बनाया जाता, अपनाया जाता है।
इक्वल एम्फेसाइज किया जाता है किस पे, क्रॉप कल्टीवेशन पे और एनिमल हस्बेंड्री पे। Animals like cattle, sheep, pigs और ये सारी चीजें क्या है, पाली जाती हैं। अमेरिका में आपने एक चीज कहीं वीडियो में चलते चलते जीके में ऐसे सुनी होगी, देखी होगी कि अमेरिका के अंदर जो मक्का बोई जाती है वो वहां पे सुअरों को खिलाई जाती है और वो सुअर क्या है, मांस के लिए तैयार किए जाते हैं। और शिकागो दुनिया की सबसे बड़ी मांस की मंडी है। तो यहाँ पे वो मिक्स फार्मिंग है, वो मक्का बोई जा रही है लेकिन अलग पर्पज से बोई जा रही है, साथ में डेयरी भी की जा रही है, सुअर पाले जा रहे हैं, पिग्स पाले जा रहे हैं और उनको क्या किया जा रहा है, फिर उनसे कमाया जा रहा है। कैटेगराइज्ड बाय है ये हाई कैपिटल, इसकी कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो हाई कैपिटल इसके अंदर चाहिए, मशीनरी भी चाहिए इसके साथ, बिल्डिंग, केमिकल, फर्टिलाइजर, ये सारी चीजें इसके अंदर चाहिए। तो इसके अंदर भी क्या है, पूंजी अच्छी खासी लगती है। और इसके अंदर जो वो फार्मिंग होती थी, कमर्शियल फार्मिंग होती थी, उसकी तुलना में क्या है, मैन लेबर भी कंपेरेटिवली थोड़ा ज्यादा चाहिए, लेकिन स्किल्ड और स्पेशलाइज्ड मैन लेबर ही यहाँ पे चाहिए होता है। भाई डेयरी में आप किसी को लगाओगे तो उसको पशुओं के बारे में, पशुओं की बीमारी के बारे में, उनके हाव भाव के बारे में पता होना चाहिए, ताकि वो पहले अनुमान लगा के उस चीज को रोक सके, बीमारी को फैलने से रोक सके। अब डेयरी फार्मिंग की बात करें तो डेयरी फार्मिंग के रीजन देखो, डेयरी फार्मिंग के रीजन आप मैप में देख पा रहे होगे कि ये तो अमेरिका का रीजन है ग्रेट लेक्स के साथ, और इधर यहाँ पे कौन सी सेंट लॉरेंस नदी है, इसके सारे सारे ये यूरोप का रीजन है, तो इसमें कौन सा ब्रिटेन वाला रीजन और इस डेनमार्क, नीदरलैंड ये वाला रीजन, और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का रीजन ईस्ट वाला, बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया में जैसे अमेरिका में ईस्ट वाला एरिया है वही है। इस पे भी एक ज्योग्राफिकल कंडीशन पे एक थोड़ा वीडियो बना दूंगा ताकि आप इनको समझ सकें। यही वाला रीजन क्या है, फर्टाइल है, बाकी ये सारा एरिया क्या है, डेजर्ट है। और अमेरिका में भी इधर क्या है, रॉकी माउंटेन है, तो, तो इधर क्या है, एग्रीकल्चर के लिए अच्छी टेरेन नहीं है। ये जो रीजन है इसको आप ऐसे देखें, ऑस्ट्रेलिया वाला रीजन है, और ये जो रीजन है ये न्यूजीलैंड वाला रीजन है। इस रीजन के अंदर क्या है, यहाँ पे ये डेयरी फार्मिंग क्या है, की जाती है। अब अपन बात करते हैं इसके अंदर कुछ करैक्टरिस्टिक की है, तो क्या इसके अंदर दुधारू पशु क्या है, पाले जाते हैं, और इसमें क्या है, हाई कैपिटल चाहिए इसके अंदर। भाई जब कोई चीज विशेषज्ञता से की जाती है तो उसके अंदर मशीनरी और कैपिटल दोनों चीजें क्या है, ज्यादा चाहिए। इसके अंदर हाई कैपिटल चाहिए और special emphasis on cattle breeding, health care और वेटरनरी सर्विसेज, इन पे बहुत ज्यादा क्या है, इनके ऊपर धन दिया, ध्यान दिया जाता है। पशुओं की नस्ल का सुधार करना, उनके अंदर कोई बीमारी नहीं आए, क्योंकि इतने बड़े स्तर पे जब पशु होते हैं, जैसे अपने खुरपका मुंहपका होता है तो अपन फुट माउथ डिजीज को बोलते हैं, तो बड़े स्तर पे, या जैसे बर्ड फ्लू आ गया, बड़े स्तर पे फार्म के फार्म खत्म हो जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में तो फिर ये क्या है, वापस चले जाएंगे, तो ये क्या है, एक स्टेप आगे रहते हैं, बीमारी ना फैले, तो इसके लिए बहुत तैयारियां कर की जाती हैं।
लेबर इंटेंसिव है ये और कोई ऑफ सीजन नहीं होता, बारह मास इसके अंदर क्या है प्रोडक्टिविटी ली जाती है। और इसको कहाँ किया जाता है, प्रैक्टिस इसकी कहाँ की जाती है भाई, दूध एक ऐसी चीज है जो क्या है जल्दी खराब हो जाती है, दूध के प्रोडक्ट, तो इसकी जल्दी से जल्दी अपने को खपत करनी है तो अच्छे ट्रांसपोर्ट के साथ, और जहां पे इसकी खपत हो उसके नियरेस्ट मार्केट हो उसके वहां पे इस चीज को क्या किया जाता है, डेयरी को प्रैक्टिस किया जाता है। There are three main reasons of commercial farm dairy farming. सबसे पहले तो नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप, फिर जो अमेरिका का रीजन है, कनाडा वाला रीजन वो, और थर्ड है साउथ ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और तस्मानिया। ये रीजन है जहां पे कॉमर्शियल डेयरी फार्मिंग क्या है प्रैक्टिस की जाती है। अब है मेडिटेरियन एग्रीकल्चर। मेडिटेरियन एग्रीकल्चर एक ऐसी एग्रीकल्चर है जिसका नाम ही ज्योग्राफिकल एरिया की वजह से पड़ा है। भूमध्य सागर के आसपास के जो क्षेत्र हैं, जैसी दशाएं जहां पे पाई जाती हैं। अब एक सवाल आ जाएगा आपसे सीधे कि मेडिटेरियन जो एग्रीकल्चर है वो सिर्फ मेडिटेरियन के आसपास ही की जाती है, तो गलत हो जाएगा। नहीं, जहां पे मेडिटेरियन क्लाइमेट पाई जाती है ना, मेडिटेरियन जो दशाएं हैं वो पाई जाती है, वहां पे सब जगह पे ये होती है, बेसिकली होती है मेडिटेरियन के दोनों तरफ। तो हाईली स्पेशलाइज्ड कॉमर्शियल एग्रीकल्चर है ये, और इसमें प्रैक्टिस की जाती है। कंट्रीज कहाँ पे हैं इसकी, तो इसकी कंट्रीज की बात है भाई, यूरोप का जो रीजन है, यूरोप का जो रीजन है और नॉर्थ अफ्रीका का रीजन है, जैसे अपने ये तो यूरोप का रीजन है और साउथ अफ्रीका नीचे ऐसे ये साउथ अफ्रीका बन गया। तो ये जो रीजन है ना, इस रीजन में बेसिकली ये एग्रीकल्चर की जाती है। फिर इसके अलावा कैलिफोर्निया में, चिली में और south western part of South Africa में और वेस्टर्न पार्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया में मेडिटेरियन क्लाइमेटिक कंडीशन पाई जाती है, तो वहां पर भी ये एग्रीकल्चर की जाती है। तो इसमें स्पेशली आपको ये नाम याद रखने एरिया वाले, ज्यादा संभावना इसमें यहां से है सवाल बनाने की। दूसरा इसमें सवाल बनने का एरिया क्या है, दूसरा इसमें सवाल बनने का एरिया है कि इसके अंदर सीट्रस फ्रूट होते हैं। पूछ लेगा कि भाई जो सीट्रस फ्रूट है या फलों की, विशेष करके इन खट्टे फलों का क्षेत्र कौन सा है, तो मेडिटेरियन एग्रीकल्चर वाला रीजन खट्टे फलों का, ओलिव का, संतरा का, जैतून, ये जितनी भी चीजें अपन जो खट्टे फल जो आते हैं वो आते हैं, अंगूर का, ये इसमें आता है। इसमें क्या किया जाता है, अंगूर की, संतरा की, इनकी क्या है बड़े स्तर पे भी खेती की जाती है। फिर उसका कंजप्शन किसमें किया जाता है, बीवरेज इंडस्ट्री के अंदर, वाइन बनाने के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो बेस्ट क्वालिटी की वाइन, वाइन क्या है इस एरिया के अंदर मिलती है। इसके अलावा यहाँ पे ओलिव और फिग्स भी का भी उत्पादन किया जाता है। इसके अंदर क्या है, production in winter when there is great demand in Europe and North America. इसमें क्या है, उत्पादन है ना उस समय पे होता है जब अमेरिका और यूरोप जम जाता है ना, और वहां पे इन चीजों की मांग होती है, तब यहाँ पे उत्पादन होता है। और नियरेस्ट मार्केट होने की वजह से क्या है, बहुत तेजी से बहुत जल्दी ये इसकी खपत भी हो जाती है। तो एक ये लाभदायक सौदा है।
अब अपन बात करते हैं मार्केट गार्डनिंग और जो हॉर्टिकल्चर होती है उसकी बात की जाती है। मार्केट गार्डनिंग और हॉर्टिकल्चर क्या चीज़ है? एक फार्म के ऊपर क्या किया जाता है, एक क्रॉप बोई जाती है। किस उद्देश्य से बोई जाती है? बाजार की मांग को देखते हुए। जैसे सिटी के नियर कोई एरिया है, सिटी के आसपास का कोई एरिया है, उसमें अपन वेजिटेबल बो दें, फ्रूट्स बो दें, फ्लावर्स बो दें, जिनकी सिटी में क्या है, डिमांड है, तो उसको मार्केट ओरिएंटेशन से उसको बोया जाता है। बागानी हॉर्टिकल्चर, बाग में एक बाग लगाया जाता है, बाग में उसको क्या किया जाता है, बोया जाता है। इसका मार्केट होता है अर्बन एरिया, जो इसका मार्केट होता है, फार्म्स होते हैं वो स्मॉल होते हैं और लोकेटेड होते हैं जहां अच्छी ट्रांसपोर्ट कंडीशन हो। इसको एक्चुअली में क्या है, ट्रक फार्मिंग भी कहा जाता है। ट्रक फार्मिंग इसलिए कहा जाता है कि ये फूल है, फल है, ये सब्जियां हैं, ये ऐसी चीज है, इनको पूरे दिन जब इकट्ठा करके रात को सिटी में सप्लाई कर दिया जाता है। अगले दिन जैसे अपने मंडी में सब्जी आती है, अगले दिन के डिमांड के हिसाब से ये बाजार के अंदर पहुंच जाती है, इसलिए इसको ट्रक फार्मिंग भी कहा जाता है। और ये इसके अंदर हाई लेबर चाहिए भाई, फलों को चुनने के लिए, सब्जियों को चुनने के लिए या फूलों को चुनने के लिए लेबर भी चाहिए और कैपिटल भी चाहिए। मार्केट, फिर उसको पैकिंग करना, फिर उसको मार्केट में पहुंचाना, तो ये पूरी प्रोसेस है। इसमें अच्छी कैपिटल और अच्छी लेबर चाहिए होती है। इसके अंदर अच्छी irrigation, high yield variety seeds, fertiliser, insecticides और ग्रीन हाउस भी बनाए जाते हैं। क्यों भाई, जब फूलों की खेती की जाती है तो उसके लिए क्लाइमेट बनाया जाता है। सब्जी जैसी अपनी डिमांड है, आप देखते हो कि नॉर्मली अगर अपन बात करें नेचुरल तरीके से तो अपने जो सैलेड्स हैं, जैसे ककड़ी है, खीरा है, इनका एक टाइम होता है वो काफ़ी लेट होता है, लेकिन अपने को काफ़ी पहले मिलने लग जाती है। इसका मतलब क्या है, जो क्रिएट करके एनवायरनमेंट उसके अंदर इनकी प्री कल्टीवेशन की जाती है और फिर जब बाजार के अंदर जो शुरुआती जो उपलब्धता कम होती है तब इनकी सप्लाई करके और मांग को पूर्ति करके और लाभ कमाया जाता है। तो ये मार्केट ओरिएंटेड होती है, आपको ये ध्यान रखना है। तो इसके लिए इरिगेशन भी, बीज भी, फर्टिलाइजर भी, सारे उच्च लेवल के अच्छी क्वालिटी के चाहिए होते हैं। अच्छा पैसा इसके अंदर लगता है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की इसके अंदर जरूरत पड़ती है। इसके एरिया है, वो एरिया की अगर अपन बात करें तो north west Europe, north eastern United State America, Mediterranean region, the Netherland specialised in growing flowers and horticulture crops. जो नीदरलैंड वाला रीजन है वो ट्यूलिप और इन चीज़ों की खेती करता है। आपने बहुत सारी मूवी देखी होगी, उन मूवी के अंदर क्या होता है, हीरो जैसे घूमता है, गाने आते हैं तो दूर दूर तक जो ट्यूलिप के क्या है खेत ही खेत दिखते हैं। तो ये नीदरलैंड के सीन होते हैं।
The region where farmers specialize in vegetables only, farming is known as truck farming. Vegetable पे जहां फोकस किया जाता है ना, वहां उस एरिया की जो फार्मिंग उसको बेसिकली ट्रक फार्मिंग कहा जाता है। इसको आप क्या करेंगे, इसको आप ट्रक फार्मिंग को लिख ही लेंगे। ये आपसे सीधा सवाल पूछ सकता है कि किस में आती है ट्रक फार्मिंग, मार्केट गार्डनिंग हॉर्टिकल्चर में आती है, किस चीज की की जाती है, वेजिटेबल्स की की जाती है। आपसे इसे सीधा सवाल पूछा जा सकता है। और ट्रक को क्या किया जाता है, जितना जल्दी हो सके वहां पहुंचाया जाता है, इसीलिए इसको ट्रक फार्मिंग कहते हैं। In addition to market gardening and modern development in the industrial region of Western Europe and North America is factory farming. अब क्या कहा जा रहा है कि भाई जो मार्केट है ना इन चीजों के लिए, तो ये यूरोप वाला जो एरिया है और अमेरिका वाला जो एरिया है, उस वो एरिया भी जो रिसेंट डेवलपमेंट है उनकी, इनकी वजह से क्या है, ये एरिया भी इनको साथ उत्पादन भी करने लग गया, साथ में ये एरिया इनका एक बड़ा बाजार है। दोनों कॉन्टेक्स्ट में देखना है कि अमेरिका और यूरोप है ना, वो कैपिटल इंटेंसिव कंट्रीज हैं, तो वो क्या है, कच्चे माल के सबसे बड़े, ये नहीं कि उत्पादन नहीं करते, उत्पादन भी बहुत सी चीजों का करते हैं, लेकिन उन, उनका मार्केट इस तरीके का है कि वो उसको प्रोसेस कर देते हैं। जैसे अपना टमाटर तो उगाते ही हैं, साथ में बाहर से टमाटर मंगा के उसका केचप बना के हमारे यहाँ पे वापस भेज देते हैं। तो वो क्या करते हैं, आयात भी करते हैं बहुत सी चीजों का और निर्यात भी करते हैं, लेकिन ये मतलब नहीं है कि वो चीज उनके वहां पे होती नहीं है जिसका वो आयात करते हैं। फार्मिंग जो ऑर्गेनाइजेशन होता है उसके हिसाब से फार्मिंग को किस तरीके से बांटा गया है उसकी बात की जा रही है। एक होती है कोऑपरेटिव फार्मिंग, एक होती है कलेक्टिव फार्मिंग। कोऑपरेटिव फार्मिंग में क्या होता है कि जैसे खेत होते हैं, आपका खेत है, एक आपके दोस्त का खेत है, एक और दोस्त का खेत है, तीनों लोग कहो कि भाई अपन अपनी जमीन के डोले बीच की जो मेड़ है उसको हटा देते हैं और इसमें क्या करते हैं, एक साथ फार्मिंग कर लेते हैं। आपकी जमीन पे जो मालिकाना हक है वो एज इट इज बना रहता है, लेकिन आप अपनी जोत का आकार बढ़ा के उसके अंदर मशीनरी का, फर्टिलाइजर का बड़े स्तर पे थोड़ा प्रयोग कर सकते हो। साथ में एक आदमी है वो इतना इन्वेस्टमेंट इतनी चीजें नहीं कर पाता, तो वो साथी हाथ बढ़ाने वाली बात है। कोऑपरेटिव का एग्जैक्ट अर्थ है आपको याद रखना है तो साथी हाथ बढ़ाना, साथी रे, एक अकेला थक जाएगा, मिलके बोझ उठाना, वो वाली बात है। तो मिलके बोझ उठाना, इसके अंदर क्या है, चार पांच लोग मिलके एक ग्रुप बना लेते हैं और वो उसके अंदर पैसा भी लगाते हैं, बीज खरीदने में, श्रम में, हर चीज में सहयोगी बन के काम करते हैं ताकि वो उस अपने एरिया के अंदर से मैक्सिमम प्रॉफिट ले सकें। ये जो कोऑपरेटिव जो सिस्टम था ये कहाँ पे सफल रहा, तो जहां पे ये सफल रहा वहीं पे इसके क्या है एग्जाम्पल्स मिलेंगे। तो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज में like Denmark, Netherlands, Belgium, Sweden, Italy, इनमें क्या है ये बहुत ज्यादा लेवल पे क्या रहा, सफल रहा। डेनमार्क में जो मूवमेंट चला था वो बहुत ज्यादा सफल रहा। इसकी वजह से क्या हुआ है, यहाँ पे जो फार्मिंग है ये कोऑपरेटिव फार्मिंग ही ज्यादा की जाती है। अब बात आती है कलेक्टिव फार्मिंग की। कलेक्टिव फार्मिंग में के अंदर क्या किया जाता है, The basic principle behind this type of farming is based on social ownership of the mean of production. ये लाइन आपको क्या है याद रखनी है। अब इसमें देखो आपने एक चीज देखी थी, ओनर है वो ओनर बना रहता है, बस वो सहयोग में आ जाते हैं। इसमें क्या है, पूरी लैंड होती है वो सरकार की होती है, सर, आदमी उसमें काम करता है, अपनी क्षमता के अनुसार काम करता है और उसकी जरूरत के अनुसार उसको वापस मिलता है। लेकिन इसमें क्या होता है, इसके अंदर आदमी का लंबे समय तक मोटिवेशन नहीं बना रहता। मोटिवेशन नहीं बने रहने की वजह से ये जो पद्धति थी ये ज्यादा कामयाब नहीं हो पाई और इसको छोड़ दिया गया। किसने अपनाया था? रूस ने अपनाया था। और जो बड़े बड़े फार्म्स होते थे, कलेक्टिव फार्म्स, उनको क्या कहा जाता था? कोलखोज कहा जाता था। तो आपसे ये सवाल पूछ सकता है कि कोलखोज किस एग्रीकल्चर में आता है, तो ये कलेक्टिव फार्मिंग के अंदर आता है। अब ये प्रैक्टिस नहीं की जाती क्योंकि हमने बात कर ली कि ये बेनिफिशियल नहीं थी, ये प्रोडक्टिव नहीं रह पाई, इसलिए आज इसको प्रैक्टिस नहीं किया जाता है। अगला इसमें सेगमेंट है एग्रीकल्चर के बाद, पहले हमने हंटिंग गैदरिंग देखा, फिर हमने देखी एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के डिफरेंट टाइप्स देखे। अब हम बात करते हैं एक सेगमेंट है इसके अंदर PRIMARY ACTIVITY में, उसका नाम है माइनिंग। माइनिंग के अंदर बेसिक जो बातें हैं, जो आपसे सवाल बन सकता है, वो आपसे पहले मैं डिस्कस कर लेता हूं ताकि आप उसको फोकस कर पाएं। पहला ये पूछ सकता है कि माइनिंग कितने तरीके की होती है, उनकी प्रॉब्लम्स क्या हैं। बस बेसिक सवाल आपके एनसीईआरटी के लेवल में इसमें यही सवाल बनेंगे जो आपके चैप्टर में जितनी बातें दी गई हैं। The actual development of mining कब शुरू हुआ, तो इसमें अपने को याद रखना है। सीधी लाइन अगर पूछे तो जो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुआ था ना, वहां से क्या है, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के बाद से डिमांड हुई थी किसकी, खनिजों की या इसकों की, ज्यादा बड़े स्तर पर उद्योगों में, तो वहां से माइनिंग क्या है, कॉमर्शियल माइनिंग शुरू हो गई। फैक्टर्स जो इसको इफेक्ट करते हैं, तो दो मेन फैक्टर हैं। पहला फैक्टर है, उसमें हम देखते हैं कि जो फिजिकल फैक्टर्स हैं उनमें आती है size, grade, mode of occurrence of deposits. देखो मेनली अगर कोई खनन आप करोगे तो आप लाभ कमाने के लिए करोगे, अगर लाभ का सौदा ही नहीं है तो आप उसको खनन नहीं करोगे। तो आप पहले ये देखोगे कि जहां हम खनन करना चाह रहे हैं वहां कितनी मात्रा में अयस्क मिलेगा, कितनी गहराई पे मिलेगा, जो चट्टान है वो किस तरीके की है, भाई जिसमें ड्रिल ही नहीं किया जा सके, जिस चट्टान के अंदर बहुत, और उसके अंदर से निकले कोई सस्ती सी चीज, चूना पत्थर निकले और ड्रिल बहुत ज्यादा करना पड़ रहा, तो क्या आप ड्रिल करेंगे? नहीं करेंगे। तो इन चीजों का क्या है इसके अंदर ध्यान रखा जाता है। दूसरे इकोनॉमिक फैक्टर हो गए कि जो मिनरल है, टेक्नोलॉजी अवेलेबिलिटी है, कैपिटल कितनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर कितना चाहिए, लेबर और ट्रांसपोर्ट की हमारी कंडीशंस किस तरीके की है, ये शब्द आपको ध्यान रखने हैं। ये सारी चीजें क्या करती है, माइनिंग को इफेक्ट करती है। तो इफेक्टिव करने वाली जो चीज पूछ ले तो ये दो फैक्टर हैं जो इसको इफेक्ट करते हैं। मेथड की बात करें तो दो मेथड हैं, पहली है सरफेस वाली और दूसरी है सॉफ्ट माइनिंग। सरफेस वाली में क्या की जाती है, ओपन कास्ट होता है, यानी सरफेस के ऊपर चीज पाई जाती है और उसको ऊपरी स्तर से निकाल लिया जाता है।
जैसे मान लो कि भाई जैसे सेंधा नमक है या चूना पत्थर भी है, चूना पत्थर भी कई बार ऊपरी सतह पे पाया जाता है तो ऊपरी स्तर पे ऊपर ऊपर से उसको निकाल लेते हैं। या जैसे अपन इमारती पत्थर बोले तो इमारती पत्थर को ऊपर ऊपर से ही क्या है हटा लिया जाता है। तो ये क्या है, इजी होता है और सस्ता होता है। दूसरी तरफ अगर जब चीज बात की जाए, इसमें जो आउटपुट होता है ना सरफेस वाले में, ये लार्ज होता है और रैपिड होता है, सस्ता होता है, लार्ज होता है, रैपिड होता है, ये बहुत यूजफुल है ये। लेकिन सारी चीजें सतह पे तो मिलती नहीं है, हमको क्या करता है बहुत सी चीजों के लिए हमें ड्रिल भी करना, तो इसमें क्या कहता है सॉफ्ट माइनिंग की जाती है। सॉफ्ट माइनिंग क्या की जाती है कि एक होल बनाया जाता है और एक होल बनाकर उसके माध्यम से चीजों को क्या किया जाता है, वहां से मशीनों के द्वारा सक किया जाता है या और मेथड से उसको क्या है बाहर निकाला जाता है। इसे अंडरग्राउंड माइनिंग मेथड कहा जाता है। इस मेथड के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, क्योंकि भाई देखो अगर आप कोई नीचे एक सुरंग बना के जा रहे हो, नीचे सुरंग बना के जा रहे हो तो एक सुरंग को बनाना, फिर उसके अंदर काम करने वाले आदमी की सिक्योरिटी, उसके अंदर लगातार उस सुरंग के गिरने का डर, आग लगने का डर, जहरीली गैस बनने का डर, इस तरीके के क्या है उसके अंदर खतरे रहते हैं। आपके एनसीईआरटी में ये पांच खतरे ही बता रखे हैं। पहली पहला चीज बता रखी है कि भाई पॉइजनस गैस उसके अंदर बन जाएगी, दूसरी बता रहा है कि भाई आग लग जाएगी, बारिश आ गई आपने सुरंग बना रखी है तो पानी ये पूछ के थोड़ी घुसेगा कि भाई मैं अंदर आ जाऊं, तो पानी अंदर जाएगा तो आपकी अंदर फ्लडिंग हो जाएगी, आपके श्रमिक मर जाएंगे। आपने बहुत जगह न्यूज में देखा होगा कि इतने श्रमिक फंस गए, तो वो इसी तरीके से फंस जाते हैं। तो ये क्या है, महंगी भी पड़ती है, लेबर भी इसके अंदर स्किल्ड चाहिए ज़्यादा, टेक्नोलॉजी भी ज़्यादा चाहिए। तो ये किन चीज़ों की की जाएगी, ये की जाएगी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही जो मार्केट में जिनकी अच्छी कॉस्ट मिलती है उन्हीं मटेरियल्स की क्या की जाएगी। ये वाली जैसे अपन ऑयल की करते हैं, लोहे की करते हैं, कोयले की करते हैं, या अदर रेयर मैटर्स हैं। रेयर मेटेरियल्स में अगले चैप्टर में हम देखेंगे, अभी बात करें रेयर मेटल्स क्या होते हैं जिनकी कॉस्ट और बहुत ज़्यादा होती है, जैसे टंगस्टन है, बल्ब में जिसका धातु लगता है, कम मात्रा में मिलता है दुनिया में, लेकिन उसकी मांग बहुत ज़्यादा है, तो उसको गहराई से भी क्या किया जाता है, खनन किया जाता है। तो आज की अपनी ये क्लास थी जिसके अंदर हमने किस के बारे में बात की, हमने बात की PRIMARY ACTIVITY के बारे में। PRIMARY ACTIVITY में हमने क्या देखा कि एक आदमी जो शुरू में जनजातीय तरीके से रह रहा है तो वो हंटिंग और गैदरिंग कर रहा है। दुनिया के अलग अलग एरिया में हंटिंग और गैदरिंग को अलग अलग नामों से जाना जा रहा है। और उसके बाद जो चीज़ें वो हंटिंग गैदरिंग कर रहा है तो वो धीरे धीरे जब बस गया तो उन्हीं पेड़ों को जो उपयोगी थे उसने प्लांटिंग करना शुरू कर दिया, तो एग्रीकल्चर के डिफरेंट टाइप टाइप बन गए। और डिफरेंट टाइप किस चीज़ पे बेस्ड है, आगे आगे बेस्ड है आपके पास कैपिटल कितनी है, लैंड कितनी है, इस चीज़ के ऊपर बेस्ड है, आपका क्लाइमेट कैसा है। और कुछ पशु जिनका वो शिकार करता था या उसके जीवन में उपयोगी थे उसको उसने क्या किया, उसको उसने पालना शुरू कर दिया, तो वो आगे जाके डेयरी फार्मिंग में और उन चीज़ों में बदल गया। जो दोनों चीज़ें एक साथ कर रहे वो मिक्स क्रॉप बन गई। उसके बाद अगली चीज़ आई ओनरशिप के साथ। ओनरशिप में एग्रीकल्चर को हमने दो तरीके से देखा, कोऑपरेटिव तरीके से और कलेक्टिव तरीके से। कलेक्टिव तरीका अब काम नहीं करता जो रसिया ने अपनाया था, जिसमें फार्म्स को कालखोज कहा जाता था। नेक्स्ट चीज हमने देखी माइनिंग। माइनिंग में हमने क्या देखा कि दो चीजें प्रभावित करती हैं, ज्योग्राफिकल फैक्टर कितनी गहराई पे मिल रहा है, किस तरीके की चट्टान पाई जा रही है, जो और है उसके अंदर कितनी मात्रा में धातु पाई जा रही है। और दूसरा फैक्टर था इकोनॉमिक, कि ट्रांसपोर्ट कितना लगेगा, कॉस्ट कितनी आएगी, टेक्नोलॉजी कितनी है, लेबर कितना लगेगा, वो सारी चीज़ें। और इसके रिस्क देखे तो इसमें दो चीज़ें थी, एक तो सरफेस थी, एक अंडरग्राउंड थी जिसको सॉफ्ट मेथड कहा जाता है। सरफेस थी उसमें लार्ज एरिया के अंदर लार्ज लेवल के ऊपर प्रोडक्शन होता है, सस्ता भी पड़ता है। दूसरी वाली में क्या है, प्रोडक्शन महंगा भी पड़ता है और ज़्यादा रिस्की भी होता है। तो आपकी सवाल इसी के अंदर से बनने वाले हैं। जो आपको मैप में बातें बताई हैं उन चीज़ों को आप एक सिस्टम में अरेंज कर ले, जो होमवर्क दिया उसको आप करें, और वीडियो में जो भी कोई चीज़ आप लगे उसको आप कमेंट सेक्शन में बताएं, क्योंकि हम भी सीख ही रहे हैं और आगे आपको बेहतर, आपके लिए बेहतर करने का प्रयास करेंगे। तो थैंक यू वेरी मच।